भाई आपको जगह कैसे लगा?
जगह तो अभी अंदर है, अंदर बाकी चलना है।
आगे।
आपको वहाँ दिखाते हैं क्या नाम बोले थे, जो नाम भूल जा रहे हैं हम बार बार।
Hesakochowaterfall.
Hesakochowaterfall सही में जगह जो है ना वैसी है, हेचा कोचा जैसे ही है गाइस। आप लोग कभी भी आओ तो बरसात में एक बार आओ यहाँ पे, अभी मत आओ, विंटर में मत आओ यार।
आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आपके भाई मस्त है। तो गाइस अभी हम लोग खड़े हैं पलना डैम। आपको पलना डैम का वीडियो पूरा दे चुके, पर एक जानकारी आपको दे नहीं सके, उसके लिए I am so sorry, क्योंकि गाइस मुझे मतलब वो काफ़ी रात हो गया था, जिसके कारण से आपको वो जगह का प्लेस आपको दे नहीं सके। लेकिन आपका भाई आज जो प्लेस देने वाला है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी वीडियो मिस मत कीजिएगा। अगर मिस कीजिएगा तो आपको जानकारी पूरा नहीं मिलेगा। तो गाइस अभी हम लोग जाने वाले हैं कहाँ, hesakochowaterfall. बहुत ही सुंदर जगह है और वाटरफॉल का मतलब है बहुत ही ऊंचा है और वहाँ से झरना का टाइप का पानी गिरता है गाइस। तो जगह बहुत ही अच्छा है, आप लोग बेशक वहाँ जा सकते हैं, पर हम लोग अभी जा रहे हैं वहीं पे। और किस रास्ता ये भी हम बता दे रहे, ये आता पलना डैम के ही रास्ता से गुजरता है। तो आप लोगों को वीडियो में बने रहिए। वीडियो को अगर अच्छा लगे तो भाई को सपोर्ट कीजिए और subscribe कीजिए, subscribe कीजिए, भूलिए मत। फिर हम लोग चलते पलना डैम की, पलना डैम नहीं, पलना डैम का रास्ता से गुजरते हम लोग। तो फिर मिलते वहीं पे hesakochowaterfall. बने रहिए वीडियो में। वहाँ का टूट गया, वहाँ पर लोग पिकनिक जो कर रहे हैं, नहीं खाना कर रहा था। अभी हम लोग हेचा कोचा रास्ता में खड़े हैं और आपको बताने जा रहे हैं, यहाँ पे हम लोग भी गाड़ी को खड़ा करके और अभी हमको पुल का रास्ता है, तो आप लोग इसी रास्ता से आइएगा। तो हम लोग चाहते हेचा कोचा रास्ता की और, और आप लोग पहुँचते हैं वहाँ वाटरफॉल के पास, उसके बाद आपको दिखाते हैं वहाँ का ब्लॉग। तो हम लोग वीडियो में बने रहिए।
चुके हैं hesakochowaterfall का रास्ता पे खड़े हैं और आपका भाई यहाँ पे गाड़ी को खड़ा कर दिए, मेरा बाइक को देख सकते हैं खड़ा कर दिए, क्योंकि रास्ता बहुत ही बेकार है। आज हमको मालूम, मतलब मुझे पता चला कि क्यों इस नाम को हेसाकोचो नाम क्यों रखा यहाँ का आदमी लोग, इसके मारे मुझे आज पता चला, क्योंकि यहाँ का रास्ता एकदम ठीक नहीं है, बहुत ही बेकार रास्ता है। जिस तरह से अगर बाइक लेके आइएगा तो आप लोग यहाँ से ठीक से आ सकिएगा, लेकिन कार अगर लेके आइएगा तो आप लोगों को बहुत ही दिक्कत होगा। तो आप लोग अगर कार लेके आइएगा तो बहुत ही दिक्कत होगा, लेकिन कार और अंदर तक नहीं जा सकता है। ये भी हम आपको बता दें क्यों नहीं जा सकता। देख सकते हैं कि अंदर का जगह बहुत ही बेकार है और आप लोग वहाँ से गाड़ी नहीं पार होगा, तो गाड़ी आपको यहाँ खड़ा करना होगा, आपका कार या बाइक कुछ भी खड़ा करना। तो हम लोग पैदल अभी चल रहे हैं वाटर पूल के पास, फिर वहाँ पे दिखाते कि जगह बहुत ही अच्छा है, आप लोग बेशक वहाँ आ सकते हैं, पिकनिक के लिए बहुत ही बेस्ट जगह है। तो आप लोग बेशक वीडियो में बने रहिए और इस भाई को ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई रिस्क लेके आपको वीडियो दे रहे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। भाई सही रास्ता है और हम लोग इसी रास्ते से आगे बढ़ रहे हैं और ये रास्ता इसीलिए कार क्यों लाने मना करे, क्योंकि देख सकते हैं रास्ता बहुत ही बिगड़ा हुआ रास्ता है। आप लोग कार लेके आइएगा कुछ भी आप लोगों को प्रॉब्लम बहुत ही होगा, और इसीलिए हम आपको बोला कि बाइक अगर ले जा सकते तो ले सकते हैं, आप लोग रिस्क लेके यहाँ पे चढ़ सकते हैं, पर इतना जान लीजिए कि रास्ता बहुत बेकार है। और एक इससे अच्छा हम जहाँ पे बाइक खड़ा किए वहीं पे आप बेशक बाइक को खड़ा कीजिए, आपके लिए बेस्ट होगा। और यहाँ से बताइए आपको जगह कैसा लगा?
सो गाइस जगह तो काफी अच्छा है, लेकिन आप लोग हेसाकोचा जो जगह है ना, वो जगह वो इसी हेसाकोचा। हम लोग आके पूरे बीच जंगल में फंस गए हैं गाइस। आप लोग कभी भी विंटर सीजन में मत आइएगा, पिकनिक प्लेस यहाँ मान रहे हैं, लेकिन बरसात के दिन में आएगा तो ज़्यादा बेटर आपको रहेगा। तो आगे चलते हैं, तब तक वीडियो में बने रहिए।
देख रहे हैं गाइस, रास्ता देख लीजिए किस तरह से जा रहे हैं हम लोग, कितने रिस्क लेके जा रहे हैं आपके भाई। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए ताकि गाइस और भी अच्छा अच्छा जगह और भी आपको वीडियो दे सके। हम लोग को मालूम नहीं है फिर भी हम लोग आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। आप लोग वीडियो में बने रहिए और आगे चल के आपको दिखाएंगे हेसाकोचा पुल। अबे यार पानी बहुत कम हो गया यार। हम लोग पहुंचने वाला है बस ही और कुछ देर में ही, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए।
हम लोग अभी इसका अंदर घुसने वाला और आपको दिखा रहे हैं किस तरह से हम लोग जा रहे हैं। गाइस इस रास्ते में देख के हालत ख़राब हो गया, बहुत रिक्स लेके जा रहे हैं। तो भाई बताइए इतना रिक्स है, ये पत, इतना ऊपर चढ़ना पड़ रहा है। देख सकते हैं कितनी ऊपर से रिक्स हम कितने रिक्स लेके हम लोग जा रहे हैं। इस तरह से रास्ता है और अभी बहुत ही दूर है और यही रास्ता है जो वाटर पुल का पास पहुँचने वाला है। बहुत ही रिक्स लेके जा रहे हैं हम लोग। थोड़ा सा अगर पैर स्लिप किया तो डायरेक्ट नीचे गिर सकते हैं हम लोग। और हम लोग अब जाने वाले यहाँ से सीधा यहाँ पे है वाटरफॉल, hesakochowaterfall के पास।
यही रास्ता है, दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए नीचे जो दिख रहा है,
तो हम लोग बेशक वीडियो में बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए।
लोग चलते हैं वहाँ।
पूरा एकदम
टेढ़ा बांका है, डाउन है।
डाउन है एकदम, बहुत ही रिस्क लेके हम लोग जा रहे हैं गाइस। आप लोग भी आइएगा तो सोच समझ के ही आइएगा। और आप लोग पहुँचने वाले हैं हम लोग बस, और थोड़े सी नज़दीक है। भाई देख सकते हैं गाइस, भाई आज तक जितना भी वीडियो बनाए हैं पर आज तक इस तरह से वीडियो नहीं बनाए, पहले बार इतना रिस्क लेके वीडियो बनाए हैं। तो आप लोग सपोर्ट कीजिएगा गाइस। और आपको दिखाने जा रहे हैं कि किस तरह से हम लोग आए हैं, तो हम लोग वीडियो में देखते रहिए।
लोग पहुँच चुके हैं, तो देख रहे हैं यही
हम लोग पहुंच चुके हैं hesakochowaterfall के पास और यहाँ से और दूर नहीं, बस यहीं ख़त्म होने वाला है और यहीं है हेसाकोचा पुल। तो आपको पूरा दिखाते हैं हेसाकोचा पत्थर के से पानी गिरता है, पर अभी पानी बहुत ही कम आ रहा है क्योंकि अभी पानी सूख चुका है। और जब ये बरसात का समय बहुत ज़्यादा ही पानी आता है। आप लोग कभी भी आइएगा, बरसात का समय आइएगा तो आप लोगों को देखने में बहुत सुंदर लगेगा, पर अभी आप लोगों को बहुत ही उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो आप लोग आइएगा, बहुत कोई भी आइएगा तो आप लोग आपको hesakochowaterfall कैसा है तो आप लोग बेशक वीडियो में बने रहिए। सकते गाइस इस रास्ता कितना रिस्क है देख सकते हैं। और ये सामने में पानी जमा है जो hesakochowaterfall का ही, और वो है पहाड़, जो पहाड़ से पानी गिरता है। पर अभी बरसात का समय में पानी पूरा पहाड़ से गिरते रहेगा और इस इसी रास्ता से पार होते रहेगा। ये ही है रास्ता जो पानी पार होते रहता है। पर अभी पानी नहीं है बोल के ये पत्थर दिख रहा है। जब ये पानी बरसात का समय रहेगा तो बहुत ही अच्छा दिखेगा, वाटरफॉल मतलब पूरा वाटरफॉल दिखेगा। तो हम लोग और अंदर चलते जहाँ पे वो भाई जा रहे हैं, हम लोग उसके अंदर और जाके दिखा सके, कोशिश करते कि उसका अंदर और दिखा कि हो सके और भी कुछ अच्छा चीज़ दिख सके। तो हम लोग कोशिश अपने वीडियो में बने रहिए।
हम लोगों जो हेसाकोचा जो डैम वाटरफॉल है पहुँच चुके हैं।
ओ
के साथ।
तो काफ़ी लेट हो चुका, हम लोग जा रहे हैं घर की ओर। और, और आपको जगह कैसा लगा hesakochowaterfall, क्योंकि आपको लगेगा सूखा हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये बरसात का समय में बहुत ही अच्छा प्लेस है। पर मेरा राय है कि आप लोग अगर आइएगा तो आप लोग उस पत्थर के किनारे होके आइएगा। पर मेरा कहना है कि आप लोग मत आइए, क्योंकि यहाँ जगह उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि ये जगह बस एक ही चीज़ का नाम ही है, क्योंकि यहाँ के जो पत्थर से पानी जो गिरता है उसी के लिए जगह इससे अच्छा है। लेकिन आप लोग आइएगा तो आप लोगों को लगेगा कि गांव देहात के इलाका में ही आता है वाटरफॉल, तो आप लोग रिस्क मत लीजिएगा। आपका भाई आपके लिए रिस्क लिया तो आप मत लीजिए रिस्क। तो हम लोग चलते घर की ओर। तो बस मेरा कहना इतना कि जो भी मेरे चैनल में नए हैं उन लोग सपोर्ट कीजिएगा और इस प्रकाश भाई को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। Take you, bye.